इस धर्ती पर इतने अजीव जीव जन्तु पाए जाते हैं जिनकी आपने कलपना भी नहीं करी होगी कुछ जीव तो इतने बड़े होते हैं जो किसी भी दानों से कम नहीं लगते तो वहीं कुछ जीव इतने छोटे होते हैं कि जिने माइक्रोइसकोप से भी देखने पर सही से नजर नहीं आते इस वीडियो मैं आपको कुछ ऐसे ही वीचित्र जीवों से रूबरू कराऊंगा जिसे आपने कहीं भी नहीं देखा होगा इस वीडियो मैं आपको एक ऐसे अजीब जानवर से मिलाओंगा जो इंसानों के सीने में उंगली डाल कर मार डालता है और साथ ही मैं मैं आपको एक ऐसे जानवर से मिलाऊंगा जिसको कहा जाता है कि अगर इसके सरीर का कोई भी यंग पटके या तूटके अलग हुई है तो वो उसे दुबारा जोग लेता है इस तरह के बहुत सारे अजीव गरीब जीव और वीचितर दिखने वाले जानवर आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाले हैं तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो लाइक कर दीजे तो चलिए सुरू करते हैं इसकी अलग बनावट ने आपको थोड़ा जरूर अकरसित करा होगा ये एक वीचितर जानवर है जो आउस्ट्रेलिया के कई लागों में पाये जाता है ये मान सहारी जानवर अपने अनोख़ई पायरों और अंगों के लिए प्रसित है का सरीर कुछ हद तक बिल्ली और बतक दोनों से मिलता है और तो और ये सूखे और गीले दोनों इस्थानों में रहता है और ये अपनी भूख मचलिया और कीड़े खाकर खत्म करता है अपसे अनोखी बाद इसकी विसेश प्लेट है जो इसे सबसे अनोखा जीव बनाती है ये एक अंडे दिने वाला जीव है ये अपने विसेश अंग और सरीर से वैग्यानिकों के बीच में अध्यान का विसेव बना हुआ है ये ज़्यादा तर टाइम अपना पानी में इस पेंड़ ना करकर जमीन में करते हैं और ये पानी में गोता लगाने में सच्छम होते हैं वादा अंडे देती हैं जो इन्हें आने वाली जनरेशन को बचाये रखता है जी हाँ इसका नाम ए है ये एक विसेश प्रकार करात्री वन जीव है जो में डगासकर के इलाखों में पाये जाता है इसके अजीब किस्से जान कर आप रोमानचीत रह जाएंगे वैसे आप बता दे कि इसका सरीर बहुत ही लंबा होता है और इसके बड़े बड़े कान होते हैं जो उसके अच्छे सुनने के छमता को दरसाते हैं उनकी उंगलिया भी लंबी होती है इसमें एक विसेश उंगली होती है जो अन्य उंगलियों से अलग होती है और जिससे उसे कीटों को निकालने में मदद मिलती है ये बहुत ही रोचक प्राणी है जो सन्रच्छ की दृष्टी से बहुत ही महत्तपूर है क्योंकि इनकी संख्या दिन पर दिन कम होती जा रही है इनकी रोचक बात ये है कि इनको हमेशा बुराई और अध्वतीर के रूप में देखा जाता है और इसको देखते ही मार दिया जाता है कुछ लोग कहते हैं किसी भी गाओ में एकी उपस्तिती एक ग्रामीट के मृत्यू का संकीत देता है और इसको रोकने का एक मातर यही तरीका है कि इसको मार देना चाहिए वहाँ पर रहने वाले लोगों का मानना है कि यह चातों के द्वारा लोगों के घरों में घुझ जाते हैं और अपने इस बड़े उंगली से सोय हुए लोगों की हत्या कर देते हैं नमबर एड टाइडी ग्रेट किसे कहानियों में आपने अमर जीओ के बारे में सुना होगा लेकिन आप जानते हैं कि एक ऐसा जीओ धर्ती पर मौजूद है ये आठ पैरोवारा जीओ जिसे टाडी ग्रेट कहा जाता है ये इतना जीब दिखता है कि ये इस दुनिया का लगता ही नहीं इसका साइज इतना छोटा है कि ये आपको नॉर्मल आखों से नहीं देख सकती इसको देखने के लिए एक माइक्रोइस्कोप का प्रियोग करना पड़ता है ये किसी भी मौसम में और दुनिया के किसी भी हिस्से में अराम से अर्जिस्ट कर सकते हैं ठंडी गर्मी जहरीले पदार्थ या किसी भी प्रकार के चीजों का इन पर कोई असर नहीं होता ये अंतरिक्ष में भी बिना ऑक्सीजन के आसानी से सर्वाइब कर सकते हैं और वहाँ भी बच्चा पैदा कर सकते हैं नमबर सेवेन फौजा ये एक बहुत ही विसेस और रोमांचक जानवर है जो मुख्य रूप से मेडाकास करके बने जीव में पाये जाता है ये एक अनोखा प्राणी है जो दिटने में बिल्ली, कुट्टे और नेवले के समाल लगता है लेकिन इसका वास्तों में इनसे कोई सम्बंध नहीं है फौजा एक मांसिहारी जानवर है इसका बूजन, पसुपच्ची और कई सारे जमीनी जानवर होते हैं ये जानवर अकीले रहता है और ये रात के समय में सिकार करता है इसकी एक स्पेसल पावर है दूर तक सूनने की शम्था जो इसे सिकार तक काफी असानी से लेकर जाती है और इनके संख्या में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है इसके पीशे का हाथ वन नजीव की कटाई और बीना रोके जाने वाले सिकार रहने की वज़े से इनका उंख्या में काफी तीजी से गिरावट आ रही है तो दोस्तो आज की वीडियों बस इतना ही आगे मिलते है तक के नए इंट्रेस्ट टॉपिक के साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आते वीडियो को लाइक कीजो और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलें